पंचमुख हनुमत कवचम पंचमुखी हनुमान कवच सभी प्रकार के अनिष्ट को दूर करने वाला है इसके नीमित पाठ से सभी प्रकार के रोग और कष्ट दूर होते है पंचमुखी श्री हनुमान जी का चित्र यदि घर के प्रवीश द्वार पर लगाया जाए तो बड़ा ही मंगलकारी होता है और श्री हनुमान जी की कृपा प्राप्त होती है भक्त जनों आईए पंचमुखी श्री हनुमान जी के कवच का पाठ करते हैं गरुण उवाच अथ ध्यानं प्रवक्षामी स्रिणु सरवांग सुन्दरं यत्कृतं देव देवेन ध्यानं हनुमत प्रियं। पंच वक्त्रं महाभीमं त्रिपंच नय नैर्युतं। बाहु भिर्दश भिर्योक्तं। सरव कामार्थ सित्थिदं। पूर्वं तुवानरं वक्त्रं। कोटि सूर्य समप्रभं। दंस्ट्राकराल वदनं। भ्रिकुटी कुटिलेक्षणं। अस्यईवदक्षिणं वक्त्रं। नारिसिंगं महाधुतं। अत्युग्रते जोवपुषं। भीषणं भयनाशनं। पश्यमं गारुडं वक्त्रं। वक्रतुंडं महाबलं। सर्वनागप्रशमनं। विषभूतादि क्रिंतनं। उत्तरं सौकरं वक्त्रं। कृष्णं देप्तं नभोपमं। पाताल सिंह वेताल। ज्वर रोगादि क्रिंतनं। उर्धं हयाननं घोरं। दानवांत करंपरं। येन वक्त्रेण विप्रेंद्र। तार काख्यं महासुरं। जगान शरणं तत्यात सर्वशत्रु हरं परं। ध्यात्वा पंच मुखं रुद्रं। हनुमन्तं दयानिधिं। खडगं त्रिशूलं खटवांगं। पाशं कुष परवतं। मुष्टिम् कव मोदकीम् ब्रिक्षं। धारयंतं कमंडलुम। भिंदि पालं ज्यान मुद्रां। दश भिर्मुनी पुंगवं। एतान्युध जालानि धारयंतं भजाम्यहं। प्रेतासनोप विष्टम्तं सरवाभरण भूशितं। दिभ्यमाल्यां बरंधरं। दिभ्यगंधानुलेपनं। सरवाश्यर्यमयं देवं। हनुमद विश्वतो मुखं। पंचास्यमच्योतमनेक विचित्रवरणं। वक्त्रम्षशांक शिखरं कपिराजवर्यं। पीताम्बरादिमुकुटै रूपशोभितांगं। पिंगाक्षमाध्यमनिशं मनसास्मरामी। मर्कटेशं महोत्साहं। सर्वशत्रु भरंपरं। शत्रु संहारं आम्रक्ष। स्रीमन्नापद मुद्थर ओम्हरि मर्कट मर्कट मंत्रमिदं। परिलिख्यति लिख्यति वामतले। यदि नश्यति नश्यति शत्रु कुलं। यदि मुँचति मुँचति वामलता। इदम्कवचंपठित्वातू। महांकवचंपठे नरह। एकवारं जपेस्तोत्रं सर्वशत्रु निवारणं दिवारं तू पठे नित्यं पुत्र पउत्र प्रवर्धनं त्रिवारं चपठे नित्यं सर्वसंपत्करं शुभं चतुर्वार पठे नित्यं सर्वरोग निवारणं पंचवारं पठे नित्यं सर्वलोक वशंकरं शठवारं चपठे नित्यं सर्वदेव वशंकरं सप्तवारं पठे नित्यं सर्व सौभाग्यदायकं अश्टवारं पठे नित्यं अश्ट कामार्थ सित्धिदं नववारं पठे नित्यं राजभोगं वापनुयात दश्वारं पठे नित्यं त्रैलोक्य ज्ञान दर्शनं रुद्रा वृत्यं पठे नित्यं सर्व सित्धिर्भवेत्रुवं कवचस्मरणे नईव महाबलं वापनुयात इति पंडित शिवदत्त मिश्र शास्त्रि विरचिते हनुमत रहस्य सुदर्शन संधितायाम श्री राम चंद्र सीता प्रोक्तं पंचमुक हनुमत कवचं संपूर्णं ओंचमुक हनुमत रहस्य सुदर्शन संपूर्णं